चलिए आज एनिमेशन के माध्यम से हम ये समझते हैं कि जब लंबी दूरी के गाड़ियों के इंजन को चेंज किया जाता है, आगे से पीछे किया जाता है या दिशा चेंज होने से इंजन की दिशा को भी चेंज किया जाता है, तो उस समय सारे कोच को मैनुअल ब्रेक रिलीज़ क्यों किया जाता है। अगर आप सी एन डब्ल्यू स्टाफ है, मैकेनिकल डिपार्टमेंट से है, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो यहाँ पे जब इंजन चेंज होता है तो यहाँ पे बहुत ज़रूरी है कि जितने भी कोच लगे हुए उस ट्रेन में सबके जो ब्रेक है उसको मैनुअली रिलीज़ किया जाता है। क्यों? एनिमेशन और कुछ हम यहाँ पे ग्राफिक्स के हिसाब से उसको समझेंगे आज के इस वीडियो में। अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो कर लीजिए, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन दबा दीजिएगा ताकि ऐसे अच्छे अच्छे वीडियोस आपको हमेशा मिल सके। तो देखिए अभी क्या है, आपके सामने एक यहाँ पे ट्रेन मैं दिखा रहा हूँ, ये एक, एक ट्रेन का ये यहाँ पे मैंने डायग्राम बनाया है। तो इसमें मैं दो कोच लेकर रखता हूँ, एक फर्स्ट कोच और एक लास्ट कोच। ठीक है, समझने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, एक फर्स्ट कोच एक लास्ट कोच, और यहाँ पे इंजन लगा हुआ है। जब ब्रेक अप्लाई नहीं होता है, जब भी ट्रेन में ब्रेक अप्लाई नहीं होता है, तो जो हमारा सीआर का प्रेशर है वो डीबी का प्रेशर दोनों एक बराबर होते हैं। यहाँ सीआर कौन सा है, यहाँ मैंने जो येलो कलर का बना रखा है डोम, वो सीआर है और उसके नीचे डीबी है। तो आप ये देख सकते हैं, अगर आप सीएनडब्ल्यू डिपार्टमेंट से है तो इतनी समझ आपको आ जाएगी कि जो येलो कलर का है वो सीआर है, कंट्रोल रिजर्वायर, और उसके नीचे डीबी है। ठीक है, तो यहाँ पे दो कोच मैंने दिखाया है, फर्स्ट कोच और लास्ट कोच। दोनों में अगर आप देखेंगे तो सीआर और डीबी का प्रेशर एक बराबर है। जब ये प्रेशर एक बराबर होता है तो ब्रेक रिलीज हो जाता है, और जब डीबी का प्रेशर सीआर के प्रेशर से कम हो जाता है तो ब्रेक अप्लाई हो जाता है। ये छोटा सा फंडा है। अब यहाँ पे देखिए जो फर्स्ट कोच है उसमें पाँच केजी का प्रेशर है, ऊपर भी पाँच केजी का प्रेशर, नीचे भी, यानी कि सीआर ऊपर पाँच केजी है और डीबी नीचे पाँच केजी का प्रेशर है। दोनों में दोनों एक बराबर है, ब्रेक रिलीज है। लास्ट कोच की अगर हम बात करें तो उसमें 4.8 केजी है, हालांकि उसमें भी 5 केजी होना चाहिए, लेकिन कई बार ट्रेन में हल्की फुल्की थोड़ी बहुत जो लीकेज होती है उसके वजह से कई बार ऐसा होता है कि लास्ट कोच में थोड़ा सा प्रेशर कम पहुंचता है। तो ये मिनिमम 4.8 होना चाहिए, इससे कम नहीं होना चाहिए। तो मैंने सबसे मिनिमम वैल्यू यहाँ पे लिख रखा है 4.8 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर। तो वहाँ पे सीआर भी 4.8 केजी के साथ चार्ज है और डीबी भी 4.8 केजी के साथ यहाँ पे चार्ज है। तो ब्रेक रिलीज है, ऊपर नीचे बराबर है तो ब्रेक रिलीज है। अब यहाँ पे ट्रेन रुकेगी, ठीक है, जैसे ही ट्रेन रुकेगी ड्राइवर ब्रेक लगाएगा। ब्रेक लगाने के लिए क्या करेगा, वो बीपी के प्रेशर को ड्रॉप करेगा। जब बीपी के प्रेशर को ड्रॉप करेगा तो क्या होगा, जो डीबी का प्रेशर है वो कम हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए गाड़ी स्टेशन पे पहुंच गई है और यहाँ पे ब्रेक लग गया है। अब यहाँ पे ध्यान से अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे डीबी का प्रेशर चार के जी हो गया है, यानी सीआर से कम हो गया है, और जो लास्ट कोच है उसमें भी जो डीबी का प्रेशर है वो सीआर से कम हो गया है, यानी जब भी प्रेशर डीबी का प्रेशर सीआर से कम होगा तो ब्रेक अप्लाई हो जाएगा। इस चीज़ का ध्यान रखिए आप, ठीक है। तो यहाँ पे ब्रेक लग गया, पूरे ट्रेन में ब्रेक लग गया, फर्स्ट कोच और लास्ट कोच। अब इंजन चेंज होगा, ठीक है, अब वो अगला स्लाइड में हम देखेंगे इंजन चेंज होगा तो क्या होता है। देखिए अब इंजन यहाँ से दूसरी तरफ से लग गया, अभी इंजन लगा हुआ है और सिर्फ कपल वहाँ पे ट्रेन के साथ वो कपल हुआ है, अभी प्रेशर इंजन से ट्रेन में नहीं जा रहा है, ठीक है।
अगर इंजन लगने के बाद अभी ब्रेक लगा हुआ है तो जो ये पहले कंडीशन था वही कंडीशन अभी है। अब लेकिन यहाँ पे एक बदलाव ये हो गया कि जो पहले फर्स्ट कोच था वो अब लास्ट कोच हो गया है, और यही मार्क के वाली बात है, इस चीज़ का ध्यान रखिए आप। जो पहले फर्स्ट कोच था वो अब लास्ट कोच हो गया है, उसका सी आर पाँच के जी से चार्ज है, जबकि उसका जो डी बी है चार के जी से चार्ज है, क्योंकि ब्रेक लगा हुआ है। अब जो पहले लास्ट कोच था वो फर्स्ट कोच हो गया है और उसके सी आर का प्रेशर 4.8 के जी है और डी बी का प्रेशर 3.8 के जी है। यहाँ भी ब्रेक लगा हुआ है। ब्रेक रिलीज करने के लिए क्या करना होगा, ड्राइवर ब्रेक रिलीज करने के लिए बीपी के प्रेशर को बढ़ाएगा। जब बीपी के प्रेशर को बढ़ाएगा पूरी ट्रेन चार्ज हो जाएगी, यानी पाँच के जी का प्रेशर बढ़ जा-, भर जाएगा सी आर में, डी बी में, ए आर में, हर जगह। तो उसके बाद जो हमारी, अ, ट्रेन का जो ब्रेक है वो रिलीज़ हो जाएगा। तो अगले हम एनिमेशन में देखते हैं क्या होगा। देखिए यहाँ पे अब यहाँ पे एयर प्रेशर आना शुरू हो गया। कहाँ से? इंजन जुड़ गया था। अब इंजन एयर प्रेशर दे रहा है किस लिए? ब्रेक रिलीज करके ट्रेन को चलाने के लिए। तो ड्राइवर ब्रेक को रिलीज करने के लिए क्या करेगा? प्रेशर देगा। जब प्रेशर देगा तो यहाँ पे गाड़ी चार्ज होनी शुरू हो जाएगी। अब देखिए यहाँ पे प्रेशर बढ़ रहा है। अगर आप फर्स्ट को जो लिखा हुआ है अगर आप देखेंगे तो वहाँ ऊपर भी पाँच के जी का प्रेशर हो गया, नीचे भी पाँच के जी का प्रेशर हो गया, तो उसका ब्रेक रिलीज हो जाएगा। लेकिन जो लास्ट कोच है उसमें देखिए सी आर पाँच के जी के साथ चार्ज है, लेकिन डी बी 4.8 के जी के साथ चार्ज है, यानी उसका ब्रेक रिलीज नहीं हुआ है। जब तक ऊपर नीचे का प्रेशर बराबर नहीं होगा तब तक ब्रेक रिलीज नहीं होगा। और ये प्रेशर बराबर क्यों नहीं हुआ? क्योंकि जो पहले कोच था वो फर्स्ट कोच था, अब वो लास्ट कोच हो गया है। और वो पहले वाले, अ, इंजन से उसका जो, अ, सी आर था, कंट्रोल रिजर्वायर जो येलो कलर से मैंने दिखाया है, वो पाँच के जी से चार्ज था। अब ये मैनुअली अगर आप रिलीज़ नहीं करेंगे तो सी आर रिलीज़ नहीं होता है, ठीक है। मैनुअली अगर आप रिलीज़ नहीं करते तो सी आर रिलीज़ नहीं होता है। तो यहाँ सी आर का प्रेशर अभी पाँच के जी है, जबकि नीचे डी बी का प्रेशर 4.8 के जी है, तो यहाँ पे ब्रेक लगा हुआ रहेगा। अब इस कंडीशन में ड्राइवर अगर ट्रेन को आगे बढ़ाता है तो लास्ट कोच में BRAKE BINDING हो जाएगी। इसीलिए यहाँ पे हर कोच को नया इंजन जोड़ने के बाद सारे जितने भी कोच हैं उनको मैनुअली रिलीज़ किया जाता है, उन सबके ब्रेक को मैनुअली रिलीज़ किया जाता है। मैनुअली रिलीज़ करने से क्या होता है, देखिए जब आप मैनुअली रिलीज़ करते हैं किसी भी कोच को तो उसका सारा प्रेशर बाहर आ जाता है, यानी C R, D B, A R जितना भी प्रेशर है उसमें जमा हुआ है वो सारा बाहर आ जाता है, पूरा जीरो जीरो हो जाता है। उसके बाद जब उस कोच को किसी नए इंजन से चार्ज करेंगे तो अब नया इंजन जितना प्रेशर दे रहा है उतने प्रेशर से वो चार्ज होगा। लेकिन अगर आप किसी भी कोच को इंजन के थ्रू आप उसको ब्रेक रिलीज करेंगे तो वहाँ पे सीआर का प्रेशर कम ज़्यादा नहीं होगा, सिर्फ डीबी का प्रेशर कम ज़्यादा होगा। तो यहाँ पे देखिए ब्रेक लगा हुआ है। अब अगले स्लाइड में हम देखते हैं, देखिए यहाँ पे अगर उसी ट्रेन को हम मैनुअली यहाँ पे डिस्चार्ज कर देते हैं, पूरे ब्रेक को रिलीज कर देते हैं, हर कोच को, एक एक कोच को जाके हम मैनुअली जब रिलीज करेंगे ब्रेक उसका, तो क्या होगा, सारे प्रेशर ज़ीरो ज़ीरो हो जाएंगे, ऊपर सीआर का भी प्रेशर ज़ीरो हो जाएगा और नीचे डीबी का भी प्रेशर ज़ीरो हो जाएगा। जब ये पूरे रेक का प्रेशर ज़ीरो ज़ीरो हो जाएगा उसके बाद हम इंजन से इसमें एयर सप्लाई देंगे, तब देखिए क्या होता है। अब देखिए इंजन से हमने एयर सप्लाई भरना शुरू कर दिया, इंजन हमने यहाँ दूसरी तरफ लगा दिया है, अब इंजन से हम एयर भरना शुरू कर रहे हैं। तो अब क्या होता है, देखिए पहले वाले कोच में प्रेशर बढ़ता जा रहा है, धीरे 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 बढ़ता जा रहा है और पाँच के जी पाँच के जी आ गया, यानी कि ऊपर भी पाँच के जी, सी आर में भी पाँच के जी आ गया और नीचे डी बी में भी पाँच के जी आ गया। जब दोनों का प्रेशर बराबर हो गया तो यहाँ पे ब्रेक रिलीज हो जाएगा। अब इसी तरह लास्ट कोच में क्या होगा, देखिए यहाँ भी प्रेशर बढ़ रहा है, ये बढ़ते बढ़ते आखिरी में 4.8 केजी तक गया और ऊपर भी 4.8 केजी और नीचे भी 4.8 केजी, इन दोनों बराबर हो गए। तो इसमें क्या हुआ, यहाँ भी ब्रेक रिलीज हो गया। तो इससे क्या होगा, BRAKE BINDING नहीं होगा। पूरे रेक में यहाँ पे पूरा ब्रेक रिलीज हो गया और कहीं भी BRAKE BINDING होने की संभावना नहीं है। इसलिए जब भी किसी ट्रेन का इंजन चेंज होता है तो सारे कोच को मैनुअली रिलीज़ करना चाहिए। अच्छा, मैनुअली कब रिलीज़ करते हैं? जब इंजन एक तरफ से निकल के दूसरी तरफ जाके कपल हो जाए उसके बाद मैनुअली रिलीज़ करिए। अगर इंजन काट दिया, इंजन रेक से हटा दिया गया है और, और आप मैनुअली रिलीज़ कर देंगे तो इसमें पूरी ट्रेन रोल हो जाएगी और उसको कंट्रोल करना मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि उसमें ना ब्रेक होगा ना इंजन होगा, तो उसको कंट्रोल नहीं किया जा सकता है। इसलिए कभी भी अगर आप मैनुअली रिलीज़ करते हैं तो वहाँ पे आप इंजन जुड़ जाए, उसके बाद कपल हो जाए, उसके बाद आप मैनुअली रिलीज़ कर दीजिए और उसके बाद नए इंजन के साथ फिर चार्ज होगा तो सारे ब्रेक प्रॉपर तरीके से रिलीज़ हो जाएंगे और फिर आपके ट्रेन में BRAKE BINDING नहीं होगी। तो BRAKE BINDING होने का एक ये भी बहुत बड़ा कारण है, इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। आज की ये जानकारी कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।